हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे Vapour Absorption Refrigeration System, जिसको वीए सिस्टम भी बोल देते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मजा आने वाला है और गारंटीड आपने इसको ऐसा पहले कभी नहीं पढ़ा होगा। तो हम स्टार्ट करते हैं कहां से? वीसी साइकिल से। वीसी साइकिल से स्टार्ट करते हैं जो हमने पहले पढ़ा है, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। क्या होता था? कंप्रेसर में कंप्रेशन होता है, वहां पर टेम्परेचर और प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। उसके बाद कंडेंसर में हीट रिजेक्ट होती है सराउंडिंग में, क्यूसी हीट रिजेक्ट हो रही है सराउंडिंग में, तो उसका टेम्परेचर डिक्रीज हो गया। फिर थ्रोटलिंग वाल्व में एक्सपेंशन होता है, यानी कि प्रेशर डिक्रीज होता है। प्रेशर डिक्रीज होता है तो टेम्परेचर और भी डिक्रीज हो जाएगा, और टेम्परेचर डिक्रीज होने की वजह से इवेपोरेटर में रेफ्रिजरेंट हीट एब्जॉर्ब करता है, कहां से? स्टोरेज स्पेस से। स्टोरेज स्पेस से सपोज करो क्यू ए हीट एब्जॉर्ब की है, जिसको आर ई भी बोलते हैं हम, refrigeration इफेक्ट। उसके बाद फिर से रेफ्रिजरेंट जाता है कंप्रेसर में, फिर से कंप्रेस होता है और फिर से कंडेंसर में जाता है। तो इस टाइप से ये साइकिल चलता रहता है। अब RAC में जितने आपके अप्लायंसेज है, जैसे आपका एसी है, वाटर कूलर है, रेफ्रिजरेटर है, जनरली सारे के सारे होम अप्लायंसेज तो सारे के सारे वीसी साइकिल पे ही काम करते हैं। ओके, इसके बाद हमें जरूरत क्यों पड़ी वीए साइकिल की? वीए साइकिल की जरूरत क्यों पड़ी? देखो वीसी साइकिल में, वीसी साइकिल में आपने पता है जब आप एसी चलाते हो तो आपका इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन काफी होता है, रेफ्रिजरेटर में भी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन काफी होता है, और जितने डिवाइसेस है, compressor, condenser, throttling valve, evaporator और जो फिल्टर वगैरह, एक्स्ट्रा रेक्टिफायर वगैरह भी लगते हैं थोड़े बहुत, ये सिंपल साइकिल है। तो उन सब में सबसे ज्यादा जो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है वो कंप्रेसर है, यानी कि सबसे ज्यादा या मेनली सिर्फ कंप्रेसर ही आपका वर्क कंज्यूम करता है, ये कंप्रेसर ही वर्क कंज्यूम करता है। तो किसी ने कहा जी ये कंप्रेसर को हटा देते हैं और कोई और अल्टरनेटिव देखते हैं। तो कंप्रेसर को हटाने के बाद जब अल्टरनेटिव आया तो वो अल्टरनेटिव बना आपका वीए साइकिल। तो हम यहां से ये कंप्रेसर हटा देंगे, क्योंकि सपोज करो कुछ जगह पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, सपोज करो ऐसी जगह जहां पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो वहां पर तो ये काम नहीं करेगा। कंप्रेसर के लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, वर्क डन चाहिए। ओके, हाँ, लेकिन किसी ने सोचा कि इसकी जगह पे जो वर्क दे रहे हैं, वर्क क्या है? High grade energy. क्या हाई ग्रेड एनर्जी की जगह पे low grade energy, low grade energy का मतलब हीट, हीट को यूज कर सकते हैं, या सोलर सिस्टम पे डायरेक्ट ये चल सकता है आपका रेफ्रिजरेटर या एसी।
तो फिर इसको कंप्रेसर को हटा के कुछ और लगा के फिर उसके बाद वीए सिस्टम बनाया गया। तो हम इसको हटा देते हैं और इसकी जगह पे हम वीए सिस्टम को बनाते हैं। सिर्फ कंप्रेसर को हटाएंगे यहां से, बाकी एलिमेंट आपके यहीं रहेंगे। तो कंप्रेसर को हटा लेते हैं पहले, फिर बनाते हैं आपका वीए सिस्टम। यहां पर हमने कंप्रेसर को हटा दिया है। कंप्रेसर की जगह पे क्या लगा है? एक एब्जॉर्बर, एक पंप, एक जनरेटर, एक प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व, ये चार डिवाइस लगाए हमने। बट यहां पर पंप जो है अभी भी वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस है, बट कंप्रेसर के कंपैरिजन में जो पंप वर्क, वर्क कंज्यूम करता है वो बहुत कम होता है, या नेग्लिजिबल कह सकते हो आप, वो नेग्लिजिबल वर्क कंज्यूम करता है पंप। इसको एक सिंपल सोलर, सोलर प्लेट से, छोटी सी सोलर प्लेट से इसको रन किया जा सकता है, बट कंप्रेसर को इस टाइप से रन नहीं किया जा सकता। या कह सकते हो कि पंप जो बहुत ही कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा एज कंपेयर टू कंप्रेसर। तो यहां पर हम देखेंगे, हम जो सिस्टम चेक देखेंगे वो देखेंगे NH3H2O system या टू फ्लूइड सिस्टम भी बोल सकते हो आप। एक और सिस्टम होता है थ्री फ्लूइड सिस्टम, उसमें हाइड्रोजन गैस भी यूज होती है अलग से। NH3 water and hydrogen, three fluid system. Three fluid system में हमें पंप की जरूरत भी नहीं पड़ती, वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। तो यही आपका ज्यादातर यही पूछा जाता है इसी के बारे में, तो ये पढ़ेंगे। ओके, तो इसमें क्या होता है, अब इसकी वर्किंग देख लेते कि हो क्या रहा है। जनरेटर से, यहां जो जनरेटर है, यहां इससे जनरेटर से आपको मिलते हैं NH3 वेपर्स, यहां पर आपको मिलते हैं NH3 vapours. NH3 vapours मिले आपको। कंडेंसर में कंडेंस होने के बाद क्या होगा, कंडेंसर में कंडेंस होने के बाद क्यूसी हीट रिजेक्ट हुई सराउंडिंग में, उसके बाद आपको मिलेगा यहां पर NH3 liquid, NH3 liquid form में। अमोनिया आपको लिक्विड फॉर्म में मिलेगा। थ्रोटलिंग वाल्व से थ्रोटल होने के बाद, थ्रोटलिंग वाल्व से थ्रोटल होने के बाद प्रेशर इसका रिड्यूस हो गया, टेम्परेचर भी रिड्यूस हो गया, वहां पर भी आपको मिलेगा NH3। ये मिक्स फेज में मिल जाता है, यानी कि लिक्विड प्लस वेपर फेज में, या वेट रीजन में आप इसको बोल सकते हो, वेट रीजन में आपको मिलेगा ये। अभी भी इसमें लिक्विड है, तो इवेपोरेटर में क्या होता है, स्टोरेज स्पेस से ये हीट लेता है, स्टोरेज स्पेस से हीट लेता है, और जो लिक्विड फॉर्म है वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, वेपर में। जितनी इसको लेटेंट हीट चाहिए है, लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, वो कहां से लेगा, स्टोरेज स्पेस से, और स्टोरेज को क्या कर देगा, कूल कर देगा। हमारा मकसद तो यही था कि स्टोरेज स्पेस हमारा कूल हो जाए। तो यहां पर जब हमें बाहर इवेपोरेटर के बाहर मिलता है तो यहां पर मिलता है NH3 फिर से वेपर फॉर्म में।
फिर से वेपर फॉर्म में। अब इसके बाद जो काम था वो किसका था? कंप्रेसर का, कंप्रेस करने का। तो वो देखते हैं कि कंप्रेस कैसे हो रहा है। यहां से जो NH3 vapour है यहां पर एब्जॉर्बर में आते हैं और एब्जॉर्बर में इस जगह से ऊपर से यहां प्रेशर रिड्यूसिंग वॉल से यहां से आ रहा है आपका वाटर, H2O liquid form में आ रहा है। यहां से क्या आ रहा है? H2O liquid form में आ रहा है। NH3 vapour और H2O liquid जैसे ही जाते हैं NH3 water में घुल जाता है। NH3 क्या है? वाटर में घुल जाता है। वाटर को क्या बोलते हैं? एब्जॉर्बेंट। वाटर जो है आपका इस सिस्टम में वाटर एब्जॉर्बेंट है और NH3 है उसको लिखते हैं रेफ्रिजरेंट। NH3 refrigerant है और वाटर एब्जॉर्बेंट है, तो वाटर NH3 vapours को एब्जॉर्ब कर लेता है, अपने अंदर घोल लेता है। उसके बाद यहां पे एब्जॉर्बर से और क्या होता है, जो NH3 यहां से आया आपके पास, इसमें क्या था? इसमें थी आपकी लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, इसने कर रखी थी, क्या कर रखी थी इसने? एब्जॉर्ब कर रखी थी। उसके बाद एब्जॉर्बर में जाने के बाद ये क्या होता है? लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। लिक्विड फॉर्म में वाटर लिक्विड है और ये भी लिक्विड में फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, तो ये लेटेंट हीट अपनी रिजेक्ट करेगा। तो लेटेंट हीट कहां रिजेक्ट होती है? यहां से सराउंडिंग में। इसको क्यू स्मॉल ए लिख लेते हैं कि यहां से कुछ हीट यहां पे बाहर रिजेक्ट हो रही है एब्जॉर्बर से। वो कुछ लेटेंट हीट NH3 vapour की होती है और कुछ ये वाटर होता है ना, इसमें भी हीट होता है, हीटेड वाटर होता है ये, तो ये कुछ अपनी हीट भी वो रिजेक्ट कर देता है। तो यहां पर हीट रिजेक्ट हो जाती है। हीट रिजेक्ट होने के बाद आपके पास सॉल्यूशन बन जाता है, कौन सा? NH3 प्लस वाटर का, और दोनों किस फॉर्म में है? लिक्विड फॉर्म में। लिक्विड फॉर्म में पंप, सिर्फ इसको पंप क्या काम करता है? एब्जॉर्बर से जनरेटर में भेजने का काम करता है। पंप क्या करता है? एब्जॉर्बर से जनरेटर में भेजने का काम करता है। अब जनरेटर क्या होता है? जनरेटर को रीबॉयलर भी बोल देते हैं। जनरेटर का दूसरा नाम रीबॉयलर भी है। रीबॉयलर क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये बॉयलर की तरह काम करता है। बॉयलर में जैसे स्टीम डेवलप होती है उसी टाइम से ये उसी टाइप से काम करता है। कैसे? देखो यहां देख लेते हैं थोड़ा सा इसके बारे में। जनरेटर में क्या होता है, जैसे ये आपका लिक्विड फॉर्म में है, इसमें आपका वाटर भी है और क्या है साथ में वाटर भी है और NH3 घुली हुई है इसमें लिक्विड फॉर्म में ही। अब इसमें क्या करते हैं? हीट देते हैं। इसको क्या करते हैं? हीट देते हैं। जैसे इसको हीट देंगे, जैसे इसको हीट देंगे तो क्या होगा, यहां से वेपर बनने स्टार्ट होंगे। बट बॉइलिंग पॉइंट किसका पहले आता है? NH3 का। तो NH3 के वेपर्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे, NH3 के वेपर बनने स्टार्ट हो जाएंगे, वाटर के वेपर नहीं बनेंगे, क्योंकि NH3 के वेपर्स जैसे ऊपर इकट्ठे होंगे तो क्या होगा, प्रेशर इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। अभी हमने इसको बाहर नहीं निकाला है, अभी वाल्व नहीं खुली है, सपोज कर लो अभी वाल्व आपकी नहीं खुली है, तो यहां पर हाई प्रेशर पे NH3 vapours बनने स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसे जैसे प्रेशर इंक्रीज होगा वैसे वैसे वाटर का बॉइलिंग पॉइंट भी तो इंक्रीज होगा। आपने देखा होगा प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस में, अगर आपको नहीं पता है, नहीं देखा आपने, तो आप प्लीज उसको जाके पढ़ सकते हैं, मैं नीचे लिंक दे दूंगा प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस का। जैसे जैसे प्रेशर इंक्रीज होगा वैसे वैसे सैचुरेशन टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा। सैचुरेशन टेम्परेचर का मतलब बॉइलिंग टेम्परेचर, तो इसका बॉइलिंग टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा। तो यानी कि हीट दे रहे हैं बट वाटर का बॉइलिंग पॉइंट जो है वो इंक्रीज हो चुका है, और वाटर का बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो गया तो वाटर बॉयल नहीं होगा, वाटर के वेपर नहीं बनेंगे। टीएस डायग्राम जो हमने बनाया था इस टाइप से, अगर आपको याद हो प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस में, जब आपका स्मॉल प्रेशर है तो इस टाइप से आपकी बनती है, कौन सी, ये कांस्टेंट प्रेशर कर्व है या बॉइलिंग कर्व भी बोल सकते हैं इसको। लेकिन जब प्रेशर इंक्रीज होगा तो बॉइलिंग पॉइंट आपका इंक्रीज हो जाएगा। यहां पर जो होता है बॉइलिंग पॉइंट होता है, तो इस टाइम पे ये बॉइलिंग पॉइंट है और फिर बाद में बॉइलिंग पॉइंट या बॉइलिंग टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। ये प्रेशर हाई है, ये P2 high है और P1 less है, P2 greater than P1, यानी कि हाई प्रेशर, जब प्रेशर इंक्रीज होगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो जाएगा। और वाटर के केस में क्या होगा, इसका बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाएगा, इसलिए वाटर बॉयल नहीं करेगा। तो वेपर किसके जाएंगे, सिर्फ अमोनिया के जाएंगे। तो अमोनिया के वेपर्स को यहां से निकाल देते हैं, कहां पहुंच जाता है अमोनिया वेपर, कंडेंसर में, और नीचे से, यहां नीचे से प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व के द्वारा यहां नीचे से वाटर को निकाल देते हैं। तो यहां वाटर आया, बट प्रेशर तो इंक्रीज हो चुका वाटर का भी, तो इसलिए ये प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व लगाते हैं ताकि इसका प्रेशर कम हो जाए, एब्जॉर्बर में जाने से पहले इसका प्रेशर कम हो जाए। तो यहां से आपको, यहां पे वाटर फिर से आ गया, फिर से आप NH3 vapour को एब्जॉर्ब कर लेगा। तो ये हुआ आपका यहां से लेके यहां तक, ये जो साइकिल हुआ ये किसका हुआ, वाटर का साइकिल, ये वाटर का साइकिल हुआ। और कंप्लीट जो पूरा यहां से, यहां से लेके यहां तक जाने के बाद ये वाला साइकिल इस टाइप से, ये किसका हुआ, ये NH3 का साइकिल। ये वाला साइकिल किसका हुआ, NH3 का। This is NH3 साइकिल। तो इस टाइप से आपको यहां पर जनरेटर में या रीबॉयलर में आपको क्या होता है, आपके पास मिल जाती है हाई प्रेशर पे, हाई प्रेशर पे NH3 की स्टीम या NH3 की वेपर्स मिल जाते हैं, या आप कह सकते हो कि अमोनिया गैस मिल जाती है आपको हाई प्रेशर पे। और कंप्रेसर का क्या काम था? कंप्रेसर का काम भी यही था कि उसको हाई प्रेशर पे क्या करनी है, यहां पर कंप्रेसर का, का क्या काम था, उसको प्रेशर इंक्रीज करना है। कंप्रेसर का मेन काम था कंप्रेस, अ, प्रेशर इंक्रीज करना, और वही काम यहां पर कौन, कौन कर रहा है, जनरेटर। बट एब्जॉर्बर और पंप और ये नहीं होगा तो ये अकेला काम नहीं कर पाएगा, तो ये सपोर्टिंग डिवाइस है इसके सारे के सारे। तो यानी कि ये सब मिलके किसका काम कर रहे हैं, कंप्रेसर का। कौन कौन, generator, pressure reducing valve, absorber and pump. ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी जाता है कि in VA cycle compressor is replaced with, VA cycle में कंप्रेसर को किससे रिप्लेस करते हैं, वीए साइकिल में कंप्रेसर को किससे रिप्लेस करते हैं, ये वाला जो पार्ट है इधर वाला, क्या क्या, absorber, pump, generator and pressure reducing valve. या तो चारों दिए हुए मिलेंगे आपको ऑप्शन में, या हो सकता है प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व नहीं गिवन हो, क्योंकि कभी-कभी इसको छोड़ दिया जाता है। तो तीन तो पक्के मिलेंगे, एब्जॉर्बर, पंप एंड जनरेटर, और वही आपका आंसर होगा। अगर चारों गिवन है तो चारों वाला आपका आंसर होगा। तो इस टाइप से आपका Vapour Absorption System काम करता है। अब ये हुआ टू फ्लूइड सिस्टम, ये बहुत ज्यादा यूज होता है, वाटर और अमोनिया वाला सिस्टम बहुत ज्यादा यूज होता है। इस चीज को, जनरेटर को हीट सप्लाई करते हैं, या तो आपके पास हीट अवेलेबल हो या सोलर सिस्टम से भी इसको हीट दी जा सकती है। अब इसके बाद एक और सिस्टम होता है जो यूज होता है, वो होता है वाटर एंड लिथियम ब्रोमाइड वाला, वो VA system, water and lithium bromide. उस केस में वाटर रेफ्रिजरेंट हो जाता है, उस केस में वाटर रेफ्रिजरेंट हो जाता है, और लिथियम ब्रोमाइड, लिथियम ब्रोमाइड क्या हो जाता है, एब्जॉर्बेंट। एक और सिस्टम आपने नाम सुना होगा, Electrolux refrigeration. इलेक्ट्रोलक्स में, इलेक्ट्रोलक्स में थोड़ा सा और चेंज आ जाता है, वो होता है थ्री फ्लूइड सिस्टम। इलेक्ट्रोलक्स में कितने फ्लूइड होते हैं, थ्री फ्लूइड सिस्टम। Electrolux refrigeration में थ्री फ्लूइड सिस्टम होते हैं, उसमें यही होता है NH3 वाटर, और वाटर वहां पर भी एब्जॉर्बेंट होता है और NH3 रेफ्रिजरेंट ही होता है। और एक थर्ड फ्लूइड आ जाता है हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन सिर्फ सपोर्टिव फ्लूइड होता है, सपोर्ट करता है, और उसको यूज करके हम इस पंप को एलिमिनेट कर सकते हैं, इस पंप को हटा सकते हैं, यानी कि कोई भी डिवाइस, एक भी डिवाइस वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस नहीं रहेगा, ये पूरा का पूरा हीट पे काम करेगा। तो उस, लेकिन वो वाला केस ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होने का मतलब उसकी कॉस्ट भी बढ़ गई और मेंटेनेंस भी बढ़ गई, तो वो आपका ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो कभी-कभी इंडस्ट्रीज में इलेक्ट्रोलक्स भी यूज करते हैं।
ओके, तो ये हुआ आपका Vapour Absorption Refrigeration System के बारे में। अब इसके बारे में लिख लेते हैं, जो हमने डिस्कस किया है वो कंप्लीट मैं आपको लिखवा देता हूं। अभी तक हमने जो समझा है उसको लिख लेते हैं, पॉइंट्स में लिखेंगे। देखो पहला पॉइंट क्या है इसमें, in VA system function of compressor is performed by absorber, pump, pressure reducing valve and generator. और जनरेटर को ही बोल देते हैं रिबॉयलर भी और डिसॉर्बर भी। इसका मतलब ये हुआ कि वीए सिस्टम में जो कंप्रेसर है उसका काम कौन कर रहा है, उसका काम कर रहा है मिलके सब लोग, कौन कौन, absorber, pump, pressure reducing valve and generator, ये चारों लोग मिलके काम कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, इन एब्जॉर्बर, एब्जॉर्बर में क्या हो रहा है, रेफ्रिजरेंट, रेफ्रिजरेंट मतलब NH3 जो हमने लिया, अभी इस जगह पे NH3 लिया है। Refrigerant vapour coming from evaporator, refrigerant vapour जो इवेपोरेटर से आ रहे थे, इज एब्जॉर्ब बाय एब्जॉर्बर, यानी कि वाटर ने उसको एब्जॉर्ब कर लिया है, and vapour condensed into liquid state. और जो वेपर्स है NH3 vapours थे जो कंडेंस होके किसमें चले गए, लिक्विड स्टेट में। फिर क्या लिखा है, लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन, जो कंडेंस होगा तो उस टाइम पे उसकी लेटेंट हीट जो होगी अलोंग विद किसके साथ, some heat from hot absorbent. Hot absorbent, absorbent क्या था आपका यहां पर, वाटर। तो जो लेटेंट हीट है और कुछ हीट जो आपका हॉट वाटर आ रहा था, एब्जॉर्बेंट आ रहा था, उसकी कुछ heat is rejected to surrounding. ये हीट रिजेक्ट हो रही है कहां, सराउंडिंग में। किसमें हो रही है, एब्जॉर्बर में। अभी पॉइंट किसका चल रहा था, एब्जॉर्बर का। एब्जॉर्बर में ही latent heat of condensation refrigerant की और कुछ हीट एब्जॉर्बेंट की आपकी रिजेक्ट होती है सराउंडिंग में। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, पंप क्यों यूज होता है? Pump is use to pump the solution. Solution मतलब NH3 plus H2O जो लिक्विड फॉर्म में है। सॉल्यूशन इसलिए लिखा है क्योंकि ये लिक्विड फॉर्म में है। इसको पंप करने के लिए एब्जॉर्बर से जनरेटर, एब्जॉर्बर से पंप करके जनरेटर तक पहुंचाने के लिए किसको यूज करते हैं? पंप को। ओके, उसके बाद क्या है? जनरेटर। जनरेटर में क्या हो रहा है? In generator heat is supplied, heat देनी पड़ती, हीट सप्लाई करनी पड़ती है। क्यों? टू इवेपोरेट, इवेपोरेट करने के लिए, एंड टू प्रेशराइज, और प्रेशर बढ़ाने के लिए, कंप्रेस करने के लिए किसको? रेफ्रिजरेंट को। रेफ्रिजरेंट वेपर्स को इवेपोरेट करने के लिए और कंप्रेस करने के लिए आप जनरेटर में हीट सप्लाई करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट थिंग है प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व क्यों यूज करते हैं? जो एब्जॉर्बेंट है, यहां पर क्या लिया था हमने? वाटर। एब्जॉर्बेंट का प्रेशर डिक्रीज करने के लिए हम क्या लेते हैं? Pressure reducing valve. एक दो पॉइंट्स और है उनको भी लिख लेते हैं हम। इसमें नेक्स्ट पॉइंट है, देखो रेफ्रिजरेंट वेपर्स कंडेंस्ड।
रेफ्रिजरेंट वेपर कंडेंस होती है कंडेंसर में। कंडेंसर में कैसे कंडेंस होती है? By rejecting heat to surrounding. कौन सी हीट सराउंडिंग में रिजेक्ट करती है? Latent heat. Latent heat को सराउंडिंग में रिजेक्ट करके वेपर्स आपकी कंडेंस हो जाती है। फिर उसके बाद and then expands in throttling valve. उसके बाद आपको पता है थ्रोटलिंग वाल्व लगी हुई है, वो थ्रोटलिंग वाल्व से एक्सपेंड होती है to absorb heat from storage in evaporator. उसके बाद आगे चली जाती है हीट एब्जॉर्ब करने के लिए, कहां से? स्टोरेज से। किस डिवाइस में चली जाती है? इवेपोरेटर में। ये तो आप पढ़ भी चुके हो पहले भी, ये एक लाइन में हमने इसको लिख लिया, बाकी काम इसका। ओके, उसके बाद आपको पता है फिर से इवेपोरेटर से कहां जाएगी? फिर से एब्जॉर्बर में जाएगी और ये साइकिल आपका इस तरह से चलता रहेगा। लेकिन कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी है, यहां तक तो इसकी वर्किंग, कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी है। जैसे ये वाला जो डिवाइस है, वीए सिस्टम जो है, it is heat operated device, heat से ऑपरेट हो रहा है और हीट जो होती है वो आपकी होती है लो ग्रेड एनर्जी। आप हीट ऑपरेटेड डिवाइस भी कह सकते हो इसको, या low grade energy operated device भी बोल सकते हो। उसके बाद सोलर Refrigeration System जो होते हैं, जो जिसको आप सोलर Refrigeration System भी बोलते हो, एक्चुअली वो वीए साइकिल पे काम करते हैं। वो किस पे काम करते हैं? वीए साइकिल पे। Solar refrigeration systems are based on VA cycle. उसके बाद next point, VA system is used where large waste heat is available. ये कहां पर यूज होता है? जहां पर या तो लार्ज वेस्ट हीट अवेलेबल हो, इंडस्ट्री वगैरह में जब हीट से काम कर लिया उसके बाद भी हीट अवेलेबल होती है। जब हीट से जितना काम हमें चाहिए था वो कर लिया, उसके बाद वेस्ट हीट होती है, वेस्ट हीट बोलते हैं जो एक्स्ट्रा हीट बाहर निकलती है, जिसको कभी-कभी डायरेक्ट चिमनी से सराउंडिंग में रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो जहां पर large amount of waste heat available हो वहां पर इसको यूज कर सकते हो ताकि वो हीट आपकी यूज हो जाए। और, और कहां पे यूज कर सकते हैं? Where there is no electricity, या वहां पर जहां पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। अब आप कहोगे जी जहां पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है वहां पंप को कैसे चलाएंगे? पंप तो इलेक्ट्रिसिटी से चलेगा, बट पंप को आप एक छोटी सी सोलर प्लेट लगा के चला सकते हैं। तो पंप में बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम नहीं होती है, तो जहां पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है वहां पर भी इसको यूज कर सकते हैं। और, और कहां यूज कर सकते हैं? Where cost of electricity is very high, जहां पर इलेक्ट्रिसिटी की कॉस्ट बहुत ज्यादा हो। ओके, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट का है क्या है इसमें, वीए सिस्टम में जो हीट रिजेक्ट होती है वो दो जगह होती है। बहुत आपने देखा होगा दो जगह हीट होती है। एक तो कंडेंसर में, कंडेंसर में हीट रिजेक्ट होती है जब NH3 vapours आपके NH3 vapours जो है वो लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन को रिजेक्ट करते हैं सराउंडिंग में। उसके बाद एब्जॉर्बर में जब एब्जॉर्बेंट इसको एब्जॉर्ब करता है उस टाइम पे भी हीट कहां होती है, रिजेक्ट कहां होती है, सराउंडिंग में। तो ये दो जगह पे हीट सराउंडिंग में रिजेक्ट होती है। तो ये जितने पॉइंट थे यहीं पे, यहीं से आपके बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं एग्जाम्स में उठा के, आप देखेंगे SSC-JE में भी, कुछ GATE में भी, कुछ ES में भी यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कभी इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है कि हीट रिजेक्ट कहां कहां होती है, और कभी यह भी पूछा जाता है कि सोलर refrigeration System किस पे काम करता है। तो बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं सिर्फ इसी थ्योरेटिकल पार्ट से। ओके, तो आज इस लेक्चर में हम यहां तक ही पढ़ेंगे, जो बाकी पढ़ेंगे वो नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। ठीक है, आप लोग प्लीज फीडबैक जरूर दें कि आपको कैसा लगा। आप लोग जरूर फीडबैक दें कि आपको लेक्चर कैसा लगता है। आप कमेंट्स में जाके कमेंट्स कर सकते हैं, आपकी कोई क्वेरीज है वो भी कमेंट्स कर सकते हैं। अब आपको मेल आईडी भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, मेल आईडी पे आप मेल कर सकते हैं। आप कुछ भी आपके क्वेश्चन है या कुछ और डाउट है, आप मेल आईडी पे मेल भी कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank You So Much.